हलो इस्टूनेंट्स अकाउंट्स में प्रेलते की अकाउंट्स में देखते हैं कि आज जब कंपनी डेवेंचर इस्यू करती है तो उसको बुक्स में कैसे जर्नलाइज करती है यहां पर का डेंचर्स आपने पहले सीखे हुए है के डेंचर क्या होता है 11 पहLY 2 एक बेंचर की inail panne रायह की कंपचा इंद्यंटे करती है जब कंपणी कुटी शेर इसशू करती है तो फ我不知道 कि व passages करता है कि तो क हopleward में आग avent कि बता दू कि डिबेंचर होता क्या है अभी कंपनी को जो है लौन चाहिए और लौन की अमांट बहुत बड़ी है बट कंपनी को बैंक से या दूसरी फाइनेंशल इंस्टिटूशन से लौन नहीं लेनी है पुब्लिक से लौन लेनी है से कंपनी को 40 करोड रौपे लेने हो तो कंपनी को 40 करोड लौन दू तो इसलिए कंपनी क्या करती है कंपनी को जितना लॉंच चाहिए इसकी जो छोटे-छोटे हिस्से कर देती है छोटे-छोटे पार्ट कर देती है उस हर किसी को बोला जाता है डिबेंचर डिबेंचर जो है अलग-अलग टाइप के होते हैं कि डेटेर इश्यू करने से कमपनी को दूसरा बेनिफिट क्या होता है आगे यह बहुत बड़ा टॉपिक है टाइप कंपनी क्यों करती है तो शॉर्ट में कमपनी को टैक्स में बेनिफिट पर जाता है अलग अलग टाइप के डिवेंचर सोते हैं वो भी किसी दूसरे लेक्टर में हम सीखेंगे अभी डिवेंचर इस्यू करने हो तो उसको जर्नलाइज कैसे करेंगे तो यहां पर एक्जम्पल गया हमने ए लिमिटेड इस्यू 10,006 परसंट डिवेंचर 100 रुपीज हंडेड सब्सक्राइब करेंगे तो इसकी एंट्री लिखेंगे हम सबसे पहले बेंक अकाउंट डेबिट करेंगे जितनी अप्लिकेशन आई है 11,000 इंटू 50 तो 11,000 इंटू 50 करेंगे तो 5,000 तो डिवेंचर अप्लिकेशन अकाउंट फायले 50,000 लिखेंगे बींट अप्लिकेशन मनी आँ आँ आफ सरी रुपीज 50 तो 11,000 अप्लिकेशन अप्लिकेशन रसीट अब इसमें से जो थाउजन एक्सेस अप्लिकेशन से उसका पैसा रिफर्ण कर देगी कंपनी और बाकी का पैसा जो है डिवेंचर अकाउंट में लिखेंगे तो वह एंट्री लिखेंगे हम यहां पे 6% डाल देते हैं आप्लिकेशन अप्लिकेशन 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 अचान चाउंट पिलाग फिटी तोजन तो सिक्स परसंट डिवेंचर अकाउंट 10,000 फिफ्टी रुपीज फालेक और जो रिटर्ट करेंगे बैंक अकाउंट 50,000 लिखेंगे बींग डिवेंचर application money transferred to of the venture account and access application or एक्स्ट्र अप्लिकेशन्स वर रिफंडे उसके बाद अलोट्मेंट के पैसे मंगाएंगे तो थर्ड एंट्री लिखेंगे बेंचर अलॉट्मेंट पर विखेंगे तन तन तो पी थर्टी पीज ट्री लैग तो श्च्ट परसंट बेंचर अप्लिक तो श्च पर्संट बेंचर अप्लिकेंट बीन रुपीज थर्टी आफ अलोट्मेंट वाल्स कॉल्ड ये पैसे आएंगे को उसके एंट्री लिखेंगे हम बैंक अकाउंट डेबिट प्रेबिट्ट आय में टू एर्ड ये बैंटेश ओलोट मैं ये ती लिए मैं एं टेंटेंगे हमаже घळू ओलोट मैं अनौन कि रिसी तरसी कॉल के पैसे मंगाएंगे डिबेंचर कॉल अकाउंट डैबिद 2,10,000 पे 20 रुपीस का कॉल है कि रुपीस 20 रुपीस तव यह अमाउंट रेसीवड होगी तो सिक्स्त नमबर एंट्री आएगी बेंक अकाउंट डेबिट तू लैक तू डेबेंचर ओल अकाउंट बेंचर कॉल मनिग रेसीवड तो इस तरह से यह तीन एंट्री करने है पहले एंट्री होगी बेंक टू डेबेंचर अप्लिकेशन फिर डेबेंचर अप्लिकेशन टू डेबेंचर अक्सेस अप्लिकेशन है उसका पैसा रिफंड काना है तो जितना पैसा रिफंड होगा तू बैंक अकाउंट फिर अलोट्मेंट के पैसे बंगाएंगे तो डेबे वेंचर कॉल अकॉंट तोटल कर देंगे हम